नमस्कार दोस्तों, चिकन का ये वाला रेसिपी शायद आप कभी ट्राई नहीं किए होंगे और अगर ट्राई किए होंगे इस तरह बना के कभी ट्राई नहीं किए होंगे, वो भी रेस्टोरेंट ढाबा से भी ज़्यादा टेस्टी बनने वाला है। तो चलिए देखते हैं क्या रहेगा इसका प्रोसेस, कैसे बनेगा और क्या नाम इसका। तो स्टार्ट करते हैं ग्रीन मटर चिकन। है रेसिपी बहुत ही सिंपल बट मज़ेदार रहने वाला है। तो शुरू करते हैं। उसके लिए है ना, पहले मैं कढ़ाई में तेल ले रही हूँ। तेल को अच्छे से गरम कर लेंगे। जैसे तेल गरम हो जाएगा ना, बड़े साइज़ का दो प्याज को काट के डाल देंगे और तब तक वेट करेंगे जब तक प्याज का कलर गोल्डन कलर नहीं होती। जैसे गोल्डन कलर हो जाएगा देन मसाला पेस्ट, जिसमें मैं ली हूँ अदरक, लहसुन, जीरा, सूखा मिर्ची और इलायची, लौंग, दालचीनी, जायफल, जिसका फ्लेवर बहुत ही डिफरेंट रहने वाला है। स्वाद के अनुसार नमक, हल्दी, तेज़पत्ता। अब रखते हैं गैस को मीडियम फ्लेम में और हल्का हल्का सा फ्राई करते रहेंगे। तब तक फ्राई करेंगे जब तक मसाला अच्छे से फ्राई नहीं हो जाती और मसाला से जो पानी है अलग नहीं होती। मसाला बनके रेडी है। देन चिकन डालते हैं। चिकन को हल्का सा ऐसे ही चला लेते हैं। देन मटर डालते हैं। ऑलरेडी मैं मटर धो के रखी थी। मटर डालने के साथ साथ देन टमाटर डालते हैं। टमाटर एक लेते हैं। गैस को हाई फ्लेम में रखते हैं और ग्रीन मटर के साथ चिकन टमाटर को मसाला के साथ अच्छा से फ्राई कर लेते हैं। मसाला के साथ मटर चिकन अच्छा से फ्राई हो चुका है। अब डालते हैं धनिया पत्ता और हल्का हल्का सा फ्राई कर लेते हैं। उसके साथ साथ ग्रेवी के लिए पानी देते हैं। हल्का सा पानी रखते हैं ग्रेवी के लिए, मटर चिकन के लिए हल्का सा ग्रेवी काफ़ी है। देन हमारा सीक्रेट मसाला डालते हैं, जायफल, दालचीनी, लौंग और इलायची का। आप चाहे तो और थोड़ा धनिया पत्ता डाल के ढक भी सकते हैं। और हो गया रेडी हमारा आप इसे रोटी के साथ, चावल के साथ ज़रूर ट्राई करें।
ग्रीन मटर चिकन।
कैसा लगा कमेंट में बताना ना भूलें। आई होप आप लोग को अच्छा लगा है। लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करना। अपना फ्रेंड्स फैमिली के साथ ज़रूर शेयर करें। Thank you for watching.